हेलो नमस्ते दोस्तो सवागत आपका सशी की रसोई में और आज मैं बताओंगी आपको अंडा बरेड और सूजी का नास्ता बनाना ये कैसे बनता है बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बड़े जल्दी नास्ता बनता है और बड़े सरल तरीके से बनता है आई यह बनाते हैं देखे दोस्तों यह बनाया है आमने ब्रेड सूजी और अंडे का नास्ता आप चाही से चीला बोलो या चाही आमलेट बोलो कुछ भी बोल सकते हो वैसे ही ब्रेड सूजी और अंडे का चीला बोलते हैं और इसमें देखे यह अब गरमा गरम चटनी के साथ खाईएगा और इसमें क्या-क्या सामगरी पड़ी कैसे यह बना है आए बताता है इसकी विधी और यह बड़े सॉफ्ट और नरम से होते हैं देखे आए बताता है कैसे बनते हैं तो ये अंडा ब्रेड सूजी का जुनास्तस में क्या-क्या सामगेरी पड़ती है ये मैं आपको आती हूं देखिए हमने ये एक थोटी कोटोरी इस कोटोरी से एक कोटोरी सूजी भिगा रखिए इसे 5-10 मिनिट भिगा दिया हमने पानी में और ये तीन अंडे और ये देखें चार ब्राउन ब्रेड हैं आप चाहे तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हो अपने अंसा और ये थोड़ी से कटीवी प्याज बारी ये हरा धनिया और ये थोड़ी सा अध्रकलासन का पेष्ट और ये हरी मिर्च और ये टमाटर तो हम इससे क्या करेंगे टोड़े टोड़े करके डाल लेंगे आप चाहे तो इसकी ये साइड किनारी भी निकाल सकते हैं मगर मैं नहीं निकालूंगी मैं इसे ही डालूंगी चार ब्रेड डाल रही हूं ये डाल देखें अंडे तीन अंडे जो ये और इसमें हम ये डालेंगे भीगीवी सीची बि यह बच्चों के लिए जटपट से नासता है पांच मिनट में बनके त्यार होता यह देखिए स्वाद अंसा नमग आप अपने हिसाब से नमग डाले स्वाद के अंसा थोड़ा सी अधरक लेसन का पेश्ट और थोड़ी सी हरी मिर्च यह बच्चों के खाने में वैसे ज़्यादर मिर्च पसंद नहीं करते हैं और आई अब मैं से पीस्ति यूँ सारा मिक्स मसाला देखिए मिक्सिमा में इसका पेश्ट बना ले बारिक करके अब हम इसे एक डॉंगे में निकालते हैं अब इस घुल में मैं मिलाओंगे यह कटा प्याज बारिक और ये टमाटर कटावा बारिक इसको बारिक काट काटके डालेंगे ताकि और इसे मिलाएंगे अच्छे से हमने नमक पहले ही मिला दिया है और ये सारा पेश्ट बनके तयार हो गया अब बनाते हम इसे तवय में देखे आप इसे तवय में बना सकते और बना सकते हैं प्लाल में। नॉर्मल तवय मना रही ही हलका से डालें तवा गरम हो unsere छिके सैथ्षे सर्ण देखें एक Summit कर्शी सब डालेंगे अ कि बड़ा सौफ्ट सनास्ता ही बच्चों के लिए जटपट तैयार करने के लिए अब इसे न थोड़ा पकने देंगे पक चुका है कि देखें सॉप्ट सा बन गया है ऐसे करके हम सारे बनाएंगे गयास की फ्लेम कम और इसमें फिर तेल डाला हलका सा कि गयास तेज करने चीए बड़ा सुंदर कलार है ऐसे करके आप सारे बना लिए जिता आप खाना चाहें तीन अंड़ों का चार अंड़े का सूजी जरा जैसे आप ज्यादा सूजी डाल सकते हैं और प्याज भी फोड़ा मीडियम कटोरी ज्यादा भर के काड़ सकते हैं और तीन अंड़े की जगा चार अंड़े कर रहा यह नास्ता बच्चों के लिए लांच बॉक्स या खुद का बड़ा टेश्टी देखिए हमारा यह नास्ता रे खुद के लिए लांच बड़ा मीडियम के लिए।